Good morning dear student, I am Ajab Yadav, welcome to RiseUp Academy. आज हम बेटा बात करेंगे आर्टिकल का, आज हम दी एंड करेंगे क्योंकि हमने दो कंप्लीट टॉपिक आपके ए एन दा करवा दिए, दो क्लासें और तीसरी क्लास हम लेके चलेंगे। जैसा कि मैंने बेटा बोला कि आज आर्टिकल का हम द एंड करेंगे या दी एंड करेंगे, तो उसके बारे में समझ लेते, फिर हम थोड़ा दो चार मिनट का रिवीजन करेंगे और फिर इसके बाद ओमिशन ऑफ आर्टिकल पे काम करेंगे। ठीक है बेटा, जैसे आप देखते हैं, जैसे मैंने कह दिया आर्टिकल का आज हम द एंड करेंगे, तो देखो ये साउंड का खेल है। जैसे इसको बेटा दी एंड पढ़ेंगे, इसको कभी भी द एंड नहीं पढ़ेंगे। कारण है कि आपका ये साउंड कैसा है, बाउल साउंड। तो जैसा कि आपने देखा, हम रिवीजन कर लेंगे आपका बाउल्स और कॉन्सोनेंट साउंड का कि कहाँ ए आता, कहाँ एन आता, कहाँ दा, फिर उसके बाद हम ओमिशन ऑफ आर्टिकल पे काम करेंगे। देखिए बच्चा, जैसे बात करें हम ए का, तो आपको पता ही है कॉन्सोनेंट साउंड, और जो एन है ये वाउल साउंड के साथ, और द की बात की हमने, ये अपने आप में यूनिक होता है, यूनिक होता है, इस पे हमने बात की थी। ठीक, तो कुछ पॉइंट हमारे द के छूट गए हैं, तो एक दो पॉइंट उनकी बात कर लेंगे, और बाकी आपको पता ही है कि जो ए एन होता है बच्चा, ये आपका सिंगुलर काउंटेबल नाउन में प्रयोग किया जाता है। द आपका पता ही है सिंगुलर काउंटेबल नाउन है या प्लूरल काउंटेबल नाउन है, या इसको कह सकते हैं अनकाउंटेबल नाउन। इतना तक आप समझ चुके थे। अब हम बेटा बात करेंगे आगे चल के कि हमारा क्या कैसा आर्टिकल कुछ पॉइंट छूटा था। जैसे हमने बात करा है आपका, हमने एक शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया पीसीएस, जो अपनी भाषा में देखिएगा पॉजिटिव कंपैरेटिव सुपरलेटिव। ये बेटा डिग्रियों की बात कर रहे हैं हम, पीसीएस आपकी पोस्ट की बात नहीं कर रहे हैं, डिग्री। तो आपका before superlative degree, superlative degree के पहले हमेशा द का प्रयोग किया जाता है। जैसे हमने कह दिया I am the best, I am the best in class, मैं क्लास में सबसे अच्छा हूं। आपने देखा कि मैं क्लास में सबसे अच्छा हूं, I am the best, तो आपने बेस्ट देखा कि ये सुपरलेटिव डिग्री है। सुपरलेटिव डिग्री के पहले आर्टिकल का का प्रयोग हो गया आपका, द का प्रयोग हो गया। इसी हिसाब से जैसे हमने देखा अब कंपैरेटिव डिग्री है, तो कंपैरेटिव डिग्री के बाद दो लोगों में कंपेयर होता तो कंपैरेटिव डिग्री प्लस देन होता, और पॉजिटिव तो बिल्कुल है नॉर्मल। तो इसके बाद हम काम करते हैं, जैसे आपने देखा कि हमने ये डिग्री के बारे में आपने सब समझ लिया। अब चलते हैं बेटा नेक्स्ट। जैसे आपने देखा कि जैसे यूनाइटेड स्टेट, या फिर हमने कह दिया डायरेक्शन, पहले देख लेंगे direction, before direction name, before direction name. अब देखना डायरेक्शन जो दिशाओं की बात करें तो दिशाएं बच्चा होती हैं चार, चार होती हैं। हमने एक न्यूज शब्द से बना दिया, जो न्यूज शब्द से मैंने बना दिया, जैसे मैंने लिख दिया नॉर्थ, फिर मैंने लिख दिया आपका ईस्ट, फिर वेस्ट, फिर साउथ। आपने देखा चारों दिशाएं हो गई, चारों दिशाओं से मिलकर बनता है हमारा कोई समाचार। तभी आपने देखा होगा समाचार पत्रों के पहले आर्टिकल द का प्रयोग किया जाता है, the Times of India, the Hindu. तो आपने देखा अब चारों दिशाएं, तो देखना पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, इन चारों दिशाओं के पहले द लगता है। जैसे हम एग्जाम्पल के लिए कह दें, ऐसे देख लीजिएगा, the sun rises in the east. आपने देखा कि सन, अब ये सन यूनिक है तो आपने देखा आर्टिकल द का प्रयोग, क्योंकि इकलौता है। अब देखिए, अब दिशाओं के नाम के पहले मैंने क्या बताया, आर्टिकल द, तो आपने सम, समझे ही होगा कि आपने देखा बिफोर डायरेक्शन, चाहे पूरा, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, कोई भी दिशा हो, उसके नाम के पहले हमेशा द का प्रयोग किया जाता है। फिर इसके बाद जैसे सुपरलेटिव डिग्री हो गया, आर्टिकल द हो गया। अब बेटा हम देख लेंगे United, United States, United States. अब यूनाइटेड स्टेट की बात करेंगे, जैसे हमने कह दिया the UK, the USA, the USSR. इसके बाद आपने देखा, जैसे इसमें लिख देंगे हम थोड़ी देर के लिए, जैसे हमने कह दिया I I live in the U USA. आपने देखा कंट्री और प्रॉपर नाउन के पहले आर्टिकल नहीं आता है, लेकिन अब ये क्या, ये यूनाइटेड स्टेट है आपका, ये यूनाइटेड स्टेट है, तो आपने देखा I live in the USA, तो आपका ये क्वेश्चन सही हो जाता है। तो जितने भी आपके यूनाइटेड स्टेट हैं आपका आर्टिकल the का प्रयोग आपका किया जाता है। इसके बाद जैसे आपने इसमें और भी आता है, जैसे यूएई भी है, संयुक्त अरब अमीरात, जैसे हमने कर दिया द यूएई, ये सारी चीजें हैं। आपने देखा आर्टिकल बेटा ये आपका यूनाइटेड स्टेट का ऐसे कंप्लीट होता। अब आपका देखें इसी में बेटा लास्ट पॉइंट और रह जाता है, उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। जैसे ऑर्डिनल नंबर और cardinal number. Ordinal number, ordinal number, जैसे ऑर्डिनल नंबर की बात करेंगे बेटा तो ऑर्डिनल नंबर होते हैं फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, इसके बाद आगे fifth, six, seven, eight, nine, ten. अब देखो ऑर्डिनल नंबर ये होते हैं, जैसे हमने इनके पहले हमेशा आर्टिकल क्या होता है, use of, use of the before ordinal number. अब देखना जैसे हमने कह दिया first prime minister of India, तो क्वेश्चन आपका ऐसा डिक्टो स्पॉटिंग एरर में आता है, तो आपने देखा कि ऐसे अगर डैश दिया होता है तो आप हर हालत में, जब मैंने पढ़ा दिया बता दिया आपको कि ऑर्डिनल नंबर के पहले हमेशा आर्टिकल the का प्रयोग होता है, तो आपका क्या हो जाएगा, the first prime minister of India. तो आपने देखा अब कार्डिनल नंबर जैसे ये फर्स्ट सेकंड थर्ड हो गया, अब कार्डिनल नंबर इसके वन टू थ्री हो जाते हैं। देखिए बेटा जैसे यहाँ पर हम कर दें कार्डिनल नंबर, अब कार्डिनल नंबर की बात करेंगे तो वो हो जाते हैं वन टू थ्री, तो इनके पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता, बट आपका ऑर्डिनल नंबर के पहले आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है। चलते हैं, अब हमारी कहानी स्टार्ट होती है। ये तो था आपका बेटा रिवीजन, ए एन दा का रिवीजन था, कहां आपको कैसे कहां पर दिक्कत आ रही थी, सारी चीजें हमने आपको विधिवत बता दी। अब बेटा हम देखते हैं ओमिशन ऑफ आर्टिकल, जहां पर आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। देखते हैं ओमिशन ऑफ आर्टिकल। अब ओमिशन ऑफ आर्टिकल की बात करेंगे सारे बच्चे। देखो बेटा, कोशिश तो यही करेंगे हम लोग कि बहुत कायदे से इसको समझेंगे। जो चीजें आपने अभी तक किताबों में पढ़ी हैं, बहुत समय लगा दिया आपने। जैसे देखिए ओमिशन ऑफ आर्टिकल, जैसे किताबों में बहुत आपका समय लग गया और उसमें कि इसके पहले आता इसके पहले नहीं आता। अगर देखा जाए तो सिर्फ एक पॉइंट में सारा खत्म हो जाएगा। और फिलहाल हम कोशिश करेंगे कहाँ कहाँ नहीं आता, क्यों नहीं आता, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। जैसे देख लीजिएगा, जैसे देखो सिटीज, टाउन्स, विलेजेस, और इसमें बहुत सारी चीजें, जैसे देखो डिस्ट्रिक्ट, जैसे मैंने लिख दिया स्टेट्स। अब देखो लैंग्वेज, लैंग्वेज के बाद बच्चा हमने लिख दिया गेम्स लिख दिया, फिर इसके बाद रिलेशंस लिख दिया, डिजीजेस आपका लिख दिया, मील्स टाइम, मील्स टाइम जो खाने का टाइम होता है। और इसके बाद कई और सारी चीज़ें हैं जो आपने देखा है, सारी चीज़ें आपको देखते हैं हम दिखाते हैं एक तरफ से। जैसे फेस्टिवल है, कलर है, आपका सीजन।
seasons, festival, colours, seasons, और इसके बाद आप लिख सकते हैं डे कॉमा मंथ। बहुत सारे आपको देखें इनके पहले सारा आर्टिकल आपका नहीं आता है। जैसे इसमें कन्वेंस भी लिख सकते हैं हम लोग, देखो कन्वेंस जैसे नहीं, कभी motorcycle, train, bus, aeroplane, ship से जाते हैं तो बाय द ट्रेन, बाय, तो ऐसी सारी चीजें अब नहीं आएंगी। इनके पहले सारी चीजें आर्टिकल में प्रयोग नहीं होती हैं। फिर भी अगर आपको जब भी लगता है ये सारी चीजें तो हर हालत में उसका हम लोग देख लेंगे। अब जैसे इसमें हम लोग बात करेंगे कि कैसे कहाँ पे, अब जैसे मील्स टाइम की बात करें, अगर ये कॉमन नाउन के रूप में पर्टिकुलर यूज किया जाता है तब तो आर्टिकल आपका हर हालत में आता है। जैसे मील्स टाइम की बात करेंगे बच्चा, हम इसमें देखेंगे मील्स टाइम की, तो मील्स टाइम में ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट, इसके बाद एक है, अब दूसरा क्या है लंच, तीसरा क्या है डिनर। तो ऐसे बहुत सारी चीजें अगर आपकी आती हैं तो आपने देखा इनको सारी चीज, मतलब कह सकते हो इनके सारे अगर हम नाम लिखते हैं तो शायद ही आप लिखते लिखते थक जाएंगे। जैसे एक तरफ से आप देख लीजिए, फिर भी एग्जाम्पल में सारी चीजें हम लोग नोट करा देंगे। अब जैसे डिसीजेस की बात करेंगे तो डिसीजेज में अब हमने कह दिया कि सारी डिसीजेज ये आती, जैसे जितनी भी डिसीजेज हैं, कुछ डिसीजेज हैं जो प्लूरल फॉर्म में उनके पहले द आता है। जैसे हमने लिख दिया द मम्स और द मीजल्स, द मीजल्स. अब द मीजल्स की बात करेंगे, द मम्स की बात करेंगे तो आपने देखा ये आपका आर्टिकल आ रहा है, लेकिन जैसे ही दूसरी बीमारी लाएंगे तो आर्टिकल नहीं आएगा। अब देखो जैसे रिलेशंस की बात करेंगे, रिलेशंस में जैसे हमने कह दिया आपका मदर, मदर के बाद फादर, मदर फादर। अब mother, father, uncle, aunty, sister, मतलब जो भी रिलेशंस हैं उनके पहले कभी भी आर्टिकल नहीं आता। जैसे आपने देखा गेम की बात करें हम बेटा, हॉकी, volleyball, cricket, cricket, cricket की बात करें। अब देखना लैंग्वेज की बात करें हम जब, जैसे लैंग्वेज में हिंदी, इंग्लिश और उर्दू सारी चीजें, लेकिन कॉमन नाउन के रूप में जब प्रयोग करेंगे तब आर्टिकल आता है, पर्टिकुलर जब ये देखेंगे तो नहीं आता। अब जैसे देखिए cities, towns, village, district, states. अभी स्टेट की बात करेंगे बेटा, जैसे स्टेट की बात करें तो एक ऐसा इकलौता स्टेट है, जैसे हमने कह दिया पंजाब। अब जैसे आप कहोगे कि सर पंजाब, अब ये सारे स्टेट जो प्रॉपर नाउन है तो उनके पहले आर्टिकल नहीं आता। यूपी जैसे तो द यूपी नहीं करेंगे, लेकिन अगर हम द पंजाब करते हैं तो ये क्वेश्चन सही होता है। क्यों सही होता है? क्योंकि आपने देखा कि पांच नदियों का जो एक पानी होता है, अब जैसे पांच नदियों का एक बहाव होता है तो पंजाब से, तो पंजाब अपने आप में यूनिक हो जाता है। जैसे एक पाकिस्तान में भी पंजाब है और एक इंडिया में भी है। पांच नदियों का जो वाटरफॉल होता है तो आप समझ सकते हो बहाव होता है, तो हर हालत में वो पंजाब, तो पंजाब यूनिक है तो हर हालत में इसमें दा का प्रयोग हो जाएगा। बाकी स्टेट है, टाउन है, विलेज है, सिटीज है, उनके पहले आर्टिकल नहीं आता है। अब ये सारे चीजें देखो, जब कन्वेंस की बात करेंगे तो कन्वेंस में जैसे आपने देखा ट्रेन, ट्रेन, फ्लाइट, कार, जो भी आपके पास बाइक वगैरह है। अब मंथ में तो पता ही है ट्वेल्व मंथ होते हैं आपका, जैन, फेब, मार्च, और इसके बाद डे तो पता ही है सेवन डेज होते हैं आपका, संडे टू आपका मंडे। इसके बाद सीजन्स की बात करेंगे बच्चा, जैसे विंटर, समर, रेन वगैरह सारे। अब देखो कलर्स की बात करेंगे, रेड, ब्लैक, जो भी है, व्हाइट, ग्रीन, येलो। अब इसका फेस्टिवल की बात करेंगे, जब बच्चा हम फेस्टिवल की बात करेंगे तो देखो फेस्टिवल में जैसे आपने देखा होली, दिवाली, होली, दिवाली। अब मील्स टाइम तो आपको हमने बता ही दिया है, डिजीजेस बता ही दिए। गौर से देखा आपने, ओमिशन ऑफ आर्टिकल सिर्फ इतना टॉपिक है, ज्यादा नहीं है। और आप बेकार फालतू में पता लगा प्रैक्टिस ये कर लो, इसके पहले आता है, इसके पहले, ऐसा कुछ भी नहीं है। ओमिशन ऑफ आर्टिकल का मतलब है कि आर्टिकल नहीं आता। जैसे हमने कह दिया कि डिजीजेस यानी बीमारी के पहले नहीं आता है। अभी सारा बेटा एक तरफ से एग्जाम्पल के रूप में हम सारा करवा लेंगे। अब इसके बाद जैसे हमने कह दिया कि नहीं आता है बीमारी के पहले रिलेशंस, जैसे अंकल आंटी मदर फादर, तो द मदर द फादर ये। चलो एक बार एग्जाम्पल तरीके देखते हैं। जैसे हमने सबसे पहले उठा लिया मील्स टाइम। अब मील्स टाइम की बात करेंगे हम लोग। देखो मील्स टाइम, मील्स टाइम की बात करेंगे, जैसे आपका लंच, डिनर और ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट नहीं बेटा, ब्रेकफास्ट होता है। आपने देखा इनके पहले हमेशा आर्टिकल आपका प्रयोग कभी भी, जैसे ए दिया हो, द दिया हो या ए एन द कुछ भी दिया हो, तो आपका प्रयोग आर्टिकल का नहीं किया जाता है। समझ रहे? जैसे हमने कह दिया I ate, I I ate, I ate the dinner, I ate the dinner. तो आपने देखा कि डिनर है तो डिनर आपका आर्टिकल ये नहीं आता है। फॉर एग्जाम्पल कई ऐसे हैं कि जैसे आपने वैसे तो देखा डिनर है, लंच है, इनमें आपका ईट की बात करें तो ईट ना आके आपका देखा होगा ईट करते हैं तो उसमें टेक का भी इस्तेमाल कर लिया जाता है, क्योंकि आपने देखा। अब जब ब्रेकफास्ट की बात करेंगे तो ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट की बात करेंगे तो ब्रेक मीन्स क्या होता है, तोड़ना। गौर से देखो, तोड़ना, और फर्स्ट मीन्स होता है आपका व्रत। तो ये हमारे मनुष्य सर पढ़ाएंगे अच्छे से वोकैब कैसे तोड़ के कैसे उसका रूट बढ़। अब देखना, यानी ब्रेक फर्स्ट का मतलब है देखना तोड़ना, व्रत। अब आप सुबह का नाश्ता बोलते हो सुबह सुबह, तो आपने देखा पूरी रात अगर आपने शाम को कुछ खाया और सोते रहे और जल्दी सुबह उठ गए, तो थोड़ा सा भी आपने चख तक लिया तो आपका ऐसे समझ लीजिए जो फास्ट है वो पूरे दिन का टूट जाता है। तो उसी को तो ब्रेकफास्ट बोलते हैं, ना कि आपका सुबह का नाश्ता। फिर भी आप जो बोलते हैं वो स्पोकन में चलता है, लेकिन ग्रामर की बात करते हैं। अब आपने देखा कि जैसे ये लंच डिनर ब्रेकफास्ट की बात करें, अब हम दूसरा देखते हैं। जैसे जैसे हमने बच्चा बात करी है जैसे गेम्स की, गेम्स। अब गेम्स में जैसे मैंने कह दिया I I play the cricket, I play the cricket, तो आपने देखा आई प्ले द क्रिकेट आपका गेम के पहले नहीं आता। ऐसे ही हॉकी है, वॉलीबॉल है, कबड्डी है, खो खो है, कई सारे जितने भी गेम हैं। अब इसके बाद देखो जैसे हमने कह दिया फेस्टिवल की बात कर रहे थे अभी हम, फेस्टिवल जैसे हमने कह दिया I will I will meet you on the Holi, तो समझ लीजिएगा कि ऑन द होली नहीं होगा। तो इस टाइप के कई ऐसी एरर आती है, तो हर हालत में आपने देखा कि नहीं प्रयोग ही नहीं करा जाता आर्टिकल। जैसे प्रैक्टिस में हम थोड़ा और चलते हैं, जैसे हमने कह दिया लैंग्वेज की बात करें, हम लैंग्वेज में बात करेंगे, जैसे मैंने कह दिया I can speak the Hindi. अब देखो लैंग्वेज के पहले है, लेकिन मैंने कह दिया I can speak I can speak English language, I can speak English language. तो अब बताओ I can speak English language, अब इसमें आर्टिकल का प्रयोग, तो देखो हमने कहा था जब कॉमन नाउन के रूप में प्रयोग हो तो आपने देखा यहाँ पर आर्टिकल द का प्रयोग किया जाएगा। I can speak the English language. आपने देखा कि कई ऐसी सारी चीजें हैं जो आपको नई नई समझ में आ रही होंगी, लेकिन ऐसा नहीं है। सारा आप अगर विधिवत करेंगे तो जैसे आपने देखा होगा, जैसे सब्जेक्ट की बात करें, सब्जेक्ट आर्टिकल नहीं आता है। जैसे हमने कह दिया I have I have the physics, I have the physics, तो आपका कट जाता है। लेकिन जैसे हमने कह दिया आई हैव कॉमन नाउन के रूप में I have the physics सब्जेक्ट, तो अब आपने देखा कॉमन नाउन के रूप में। तो कई ऐसी चीजें हैं जो पहली बात तो हमने जो ग्राफ बना दिया ना कि ओमिशन ऑफ आर्टिकल, अब से टाउन है, नगर है, ट्रेन, अब जैसे थोड़ी देर के लिए जैसे मैंने कन्वेंस वाला दे दिया था, कन्वेंस वाला दे दिया, जैसे मैंने कह दिया I am I am going I am going to Kanpur by a bus, मैं कानपुर जा रहा हूं किसके द्वारा, बस के द्वारा, तो बाई बस होगा आपका, ना कि बाई आ बस। बेटा जो भी एक ग्राफ मैंने बनाया उससे बाहर आर्टिकल हर हालत में जाने की कोई जरूरत नहीं पड़ती, ना जाएगा, इतना आप याद रखेंगे। फिलहाल उसमें जो भी जहां जहां समस्या आए तो आप देखे कमेंट करके हमको बताइएगा, फिर भी हम सारा सारी चीजें देख लेंगे। आपने जैसे कह दिया कंट्रीज, अब एक भाई प्रॉपर नाउन की बात करेंगे, जैसे हमने उसमें कह दिया कंट्रीज यानी कंट्रीज यानी बहुत सारे देश, अब देश बहुत सारे देश तो कॉमन नाउन हो गया, अब बहुत सारे देश कॉमन पर्टिकुलर किसी एक देश का नाम ले लिया हमने ना, तो अब देखना जैसे हमने कह दिया कंट्रीज, अब हमने कह दिया इंडिया, आपका आई इंडिया लिख दिया, या हमने लिख दिया द जापान, द जापान, फिर लिख दिया हमने द सूडान। अब देखो आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता, लेकिन कब होता है, जो कि मैंने अभी आते ही आते तुमको पहले ही पॉइंट में बता दिया था, यूनाइटेड स्टेट होते हैं उनमें आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है। तो बच्चा जो भी ग्राफ बनाया है उसमें हर हालत में आपका आर्टिकल इससे बाहर नहीं होगा, ये ओमिशन ऑफ आर्टिकल का है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर हम लोग, जैसे नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे कि कहां पर आर्टिकल, जैसे एक पॉइंट है जैसे नो आर्टिकल कर लेंगे इसको, जैसे देखो जैसे proper noun, proper noun, material noun और एब्स्ट्रैक्ट नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, इनके पहले आर्टिकल नहीं आता है। जैसे हमने प्रॉपर नाउन की बात करें, पर्टिकुलर किसी का हमने नाम ले लिया, जैसे हमने कह दिया थोड़ी देर के लिए द राम गोपाल। अब ये प्रॉपर नाउन है, जहां पे हम रह रहे हैं, आप जिस शहर में बच्चा रह रहा है, जैसे मैंने लिख दिया कानपुर, तो आपका ये प्रॉपर नाउन है। आपका इसके पहले अगर हम बात करेंगे तो आपका आर्टिकल इसमें आता ही नहीं। जैसे हमने लिख दिया दा एन ए एन दा, तो इसमें कोई मतलब ही नहीं। अब मटेरियल नाउन की बात करेंगे बेटा, जैसे हमने कह दिया आपका जैसे गोल्ड हो गया या आपका सिल्वर हो गया, बहुत सारा मटेरियल है खाने पीने वाली चीजें। जैसे हमने कह दिया I have I have the silver, मेरे पास चांदी है, तो हमने कहा ना मटेरियल नाउन के पहले आर्टिकल आपका नहीं होता है। अब देखना एब्स्ट्रैक्ट नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन का मतलब क्या हो गया, आपका फीलिंग्स हो गया, आपका फीलिंग्स। जैसे हमने थोड़ी देर के लिए एब्स्ट्रैक्ट नाउन का एग्जाम्पल दे दिया, अब मैंने लिख दिया यहां पर बच्चा, जैसे लिखा हमने आ honesty is is the best policy, ईमानदारी सत्यता की नीति है। अब देखना जैसे आपने देखा कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, अब ये अनकाउंटेबल नाउन और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। अब देखना अब ये द आया तो ये सुपरलेटिव डिग्री के लिए आया। अब एन ऑनेस्टी, अब ऑनेस्टी को क्या बेटा गिन लोगे बताइए? तो हमने कह रहे जो चीज फील हो सकती है अनकाउंटेबल नाउन होती है, जैसे हमने हवा फील हो सकती है, हम थोड़ी देर के लिए ऐसे बना दें एब्स्ट्रैक्ट नाउन की, जैसे हमने कह दिया I feel I feel wind, तो यहां पर लग के अगर आता आई फील द विंड, तो आपने देखा एब्स्ट्रैक्ट नाउन, हवा तो हमको फील होती है, एयर और विंड, तो हर हालत में आपका द का प्रयोग नहीं होगा। तो आपने देखा, आप थोड़ी सी अगर हम बात करें कि हवा थोड़ी सी हमको दे दो तो उठा के क्या हम अनकाउंटेबल नाउन अपने पॉकेट में रख सकते हैं। ऑनेस्टी ईमानदारी बेटा थोड़ी हमको दे दे तो उठा के कहीं हम पॉकेट में रख लेते हैं। Which can not be counted like uncountable noun, और उनके पहले आर्टिकल नहीं आता, जस्ट लाइक अ फीलिंग। अब जैसे विंड है, एयर है, आपका कोई फीलिंग वाली चीज है, जैसे अभी आपको हम थोड़ी देर के लिए कंटाप दे दें, स्लैप्स दे दें, तो आपको दर्द महसूस होगा ना, तो ये चीज है, ये अनकाउंटेबल नाउन है। तो इनके यानी कह सकते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो फीलिंग होता है इनके पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग और हम बात करते हैं आपका no use of article primary purpose. ये और देखो।
Primary purpose. अब प्राइमरी पर्पस का मतलब जानते हैं, जो मूलभूत आपकी जितनी भी आपका मूल उद्देश्य होता है। प्राइमरी पर्पस का क्या होता है, मूल उद्देश्य होता है। जैसे अभी हम तुमको पॉइंट लिखाएंगे, जैसे हमने लिख दिया बेटा प्राइमरी पर्पस में हमने लिख दिया coachings, schools, universities, coaching schools और universities, hospitals, markets, markets, coaching, school, universities, hospital, markets, temple और चर्च। आपने देखा इनका प्राइमरी पर्पस क्या होता है। जैसे हमने बात कर दी आपकी टेम्पल और चर्च में, इनका तो प्राइमरी उद्देश्य क्या होता है कि पूजा ही करना होता है। अब आपका कोचिंग स्कूल यूनिवर्सिटी इनका पढ़ाई करना होता है। अब हॉस्पिटल में क्या है, ट्रीटमेंट है। मार्केट में कोई चीज आपका शॉपिंग वगैरह परचेज सेलिंग। तो आपने देखा अगर प्राइमरी पर्पज होता है तो हम कहते हैं no use of article primary purpose. कब, आप गौर से देखिए, जैसे हमने कह दिया I am I am going to the school, I am going to the school every day. अब गौर से देखिए, I am going to the school every day, तो हर हालत में प्राइमरी पर्पस क्या है। अब जब एवरी डे बंदा स्कूल जा रहा है तो वहां पर ऐसे समझ लीजिए कोई शॉपिंग और सेलिंग परचेजिंग तो करने नहीं जा, जा रहा है बंदा। तो अगर प्रतिदिन जा रहा है तो उसका प्राइमरी पर्पस क्या हुआ आपका स्कूल में। अब स्कूल में प्राइमरी पर्पस क्या होता है, पढ़ाई होती है। हॉस्पिटल में जैसे ट्रीटमेंट होता है। अब फॉर एग्जाम्पल, अब आर्टिकल the कब से ही होगा, फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने इसी जगह दूसरा एग्जाम्पल दे दिया। अभी देखो, he he goes to hospital, he goes to hospital to meet his friend. अब देखना, he goes to hospital, he goes to hospital to meet his friend, वो अस्पताल जाता है अपने दोस्त से मिलने के लिए। अब देखना, तो अब यहाँ पर प्राइमरी पर्पज वो इलाज कराने नहीं जा रहा, तो आर्टिकल आपका आ जाता है हर हालत में। देखो अब प्राइमरी पर्पज में क्या होता है, जो मूल उद्देश्य आर्टिकल नहीं आता है, लेकिन यहाँ प्राइमरी पर्पज क्या हो, he goes to the hospital to meet his friend, वो अस्पताल ट्रीटमेंट के लिए नहीं जा रहा है, या तो किसी से मिलने जा रहा है। तो आपने देखा अपने मित्र से मिलने के लिए जा रहा है, तो हॉस्पिटल के पहले अगर हमने आपने देखा आर्टिकल लगा दिया। तो स्कूल है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, टेम्पल है, चर्च है, मार्केट है, तो हर हालत में प्राइमरी उद्देश्य, प्राइमरी पर्पज जो मूलभूत या मूल उद्देश्य की चीजें हैं, तो उसमें आर्टिकल का दा का प्रयोग नहीं होता है। चलते हैं बेटा नेक्स्ट देखते हैं। अब जब नेक्स्ट की बात करेंगे बच्चा हम लोग, जैसे डॉन, जहां पर आर्टिकल नहीं आता है, देख लो डॉन हो गया, day break, sunrise, sunset, noon, night, yesterday, yesterday, today, tomorrow. तो आपने देखा है इनके सबके पहले जितने भी ये शब्द हैं आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है। अब देखना बेटा, जब हमने बात करी यहां पर डॉन की, डॉन का मतलब क्या होता है, भोर होता है, जो आपका अर्ली मॉर्निंग बोलते हैं। अब डे ब्रेक का ये बिफोर सनराइज होता है, पहली किरण, यानी कह सकते हैं फर्स्ट रेज, पहली किरण, सूर्य का निकलना, सूर्य का छिपना, दोपहर, रात्रि, बीता हुआ कल, आज और आने वाला कल। तो इनके सबके पहले आर्टिकल द का प्रयोग बेटा नहीं किया जाता हर हालत में। गौर से देखिए, जैसे मैंने कह दिया I I will, I will meet you at the night. अब देखिए मैंने एक शब्द उठा लिया night, I will meet you at the night, मैं रात में तुमसे मिलूंगा। तो आपने देखा जब फिक्स है, कुछ चीजें प्रीपोजिशन होती हैं वो बेटा फिक्स होंगी, जैसे एट नून है, एट नाइट, एट नाइट है और सनसेट है और सनराइज है, तो कई सारी प्रीपोजिशन टॉपिक में लेके चलेंगे। तो आपने देखा बेटा इनके सबके पहले बस इतना याद रखिएगा, dawn, daybreak, sunrise, sunset, noon और आपका नाइट, यस्टरडे, टुडे, टुमारो, आपका इनके सबके पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है। नेक्स्ट चलेंगे बेटा हम लोग अगले पॉइंट की तरफ देखेंगे। जैसे अगले पॉइंट में हम लोग बात करते हैं जैसे पजेसिव एडजेक्टिव और पजेसिव प्रोनाउन, ये और देख लो एक बार। पजेसिव एडजेक्टिव और पजेसिव प्रोनाउन, अगर इनके बाद ठीक नाउन है तो आपका इनके ठीक बाद नाउन है तो आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा, तो आपका आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा। अब देखो ना, पजेसिव एडजेक्टिव या पजेसिव प्रोनाउन, जैसे मैंने बात की my, our, your, his, her, its, their, each, every, each, every, either, neither, plus इनके बाद कोई भी बच्चा नाउन है तो हर हालत में आर्टिकल आने की कोई जरूरत नहीं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने कह दिया I, I have, I have my a car. अब देखना आपका पजेसिव मिल जाता है तो आपने देखा ये नाउन है तो बीच में आपका क्या आ गया, आर्टिकल। कुल मिला के इतना पॉइंट रख लें, पजेसिव एडजेक्टिव हो या पजेसिव प्रोनाउन हो, प्लस उसके बाद अगर नाउन होता है तो आपका माई है, अवर है, योर है, जो अपना स्वामित्व रखते हैं, हिज है, हर है, इट्स है, देयर, ईच, एवरी, इधर, नीदर, तो कभी भी इनके पहले आर्टिकल आपका, अब ये लग जाएंगे तो इनके पहले क्या, हर हालत में इनके बाद में नाउन होगा, और जब नाउन होगा तो नाउन के पहले आर्टिकल आपका नहीं होगा। ये सब होंगे आपका possessive adjective, possessive pronoun plus noun, और नाउन के बाद आप समझ लेंगे जब ये है तो इनके बाद आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता है। इसके बाद बेटा नेक्स्ट पॉइंट लिखते हैं हम लोग, जैसे kind of, kind of, plenty of, और इसके बाद अ लॉट ऑफ और lots of, a lot of होगा यहां पर बेटा, अ लॉट ऑफ और लॉट्स ऑफ। देखना अगर इनके बाद भी आपका नाउन दिया है तो भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता है। जैसे मैंने कह दिया I have, I have lots of the money, मेरे पास बहुत सारा धन है। अब देखना बहुत सारा लॉट्स आपको डिनोट कर रहा है, तो आपने देखा बहुत सारा धन है, तो आपने देखा I have lots of, और उसके बाद आप देखना आपका नाउन है तो बीच में आर्टिकल की जरूरत नहीं है। I hope बच्चा आपने सारी चीजें बहुत अच्छे से समझी होंगी। ओमिशन ऑफ आर्टिकल, इससे बाहर क्वेश्चन आपका जाने की जरूरत ही नहीं है हर हालत में। अब हम नेक्स्ट टाइम आपका क्या करेंगे बेटा, सीधा प्रैक्टिस सेट लेके आएंगे। अब जब प्रैक्टिस सेट लेके आएंगे तो सारी समस्या आपकी बेटा खत्म हो जाएंगी। I hope आपको समझ में आया। जय हिंद।